गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। यह है BA Part-III के प्रथम प्रश्न पत्र पश्चिमी राजनीतिक विचारक या प्रतिनिधि पाश्चात्य राजनीतिक विचारक की क्लास है। हम लोग इस प्रश्न पत्र के अंतर्गत आज जो नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं या जिस विचारक के बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है कार्ल मार्क्स। और आज के व्याख्यान में हम कार्ल मार्क्स से संबंधित दो बातों की चर्चा हम करेंगे। प्रथम है, पहला है कि कार्ल मार्क्स को प्रथम वैज्ञानिक समाजवादी क्यों कहा जाता है, और दूसरा हम कार्ल मार्क्स के जीवन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को जानने का यहाँ पर प्रयास करेंगे। आइए प्रारंभ करते हैं। कार्ल मार्क्स, तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि जो कार्ल मार्क्स का जीवन काल है, यानी उनका जन्म और मृत्यु का जो वर्ष है वह 1819 से लेकर 1883, अर्थात 1819 में कार्ल मार्क्स का जन्म हुआ और 1883 में उनकी मृत्यु हुई। हम प्रारंभ करते हैं मैक्सी के एक महत्वपूर्ण कथन के साथ जो उन्होंने कार्ल मार्क्स के बारे में कहा है। मैक्सी कहते हैं, निष्पक्ष रूप से उस व्यक्ति के विषय में कुछ कहना बहुत कठिन हो जाता है जिसे लाखों व्यक्ति ईश्वर की भांति पूजते हों और अन्य लाखों लोग पिशाच मानकर उससे घृणा करते हों। यदि मार्क्स के अध्ययन की आवश्यकता का प्रश्न हटाया जा सके तो इन कटु आलोचनाओं से बचा जा सकता है, परंतु उस व्यक्ति को कैसे भुलाया जा सकता है जिसके विचारों ने विश्व को प्रतिद्वंदी शिविरों में बांट दिया हो। प्रतिद्वंदी शिविरों से यहाँ तात्पर्य है जो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हमें दिखाई देते हैं अमेरिका और सोवियत रूस के रूप में, सोवियत संघ के रूप में। ऐसे व्यक्ति के संबंध में विचार करने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि भावुकताओं को मस्तिष्क की खिड़की से बाहर फेंक कर उसे समझने की चेष्टा की जाए। तो यह मैक्सी जो है कार्ल मार्क्स के बारे में कहते हैं और कार्ल मार्क्स के अध्ययन की आवश्यकता को यहाँ पर वो स्पष्ट करते हैं। अब हम देखते हैं कि कार्ल मार्क्स को प्रथम वैज्ञानिक समाजवादी विचारक के रूप में क्यों जाना जाता है, अर्थात उन्हें प्रथम वैज्ञानिक समाजवादी क्यों कहा जाता है। मार्क्स समाजवादी विचारधारा के प्रतिपादक प्रतिपादन या सामाजिक और आर्थिक व्यवस्था में परिवर्तन की बात कहने वाला प्रथम विचारक नहीं था। मार्क्स जो है, कार्ल मार्क्स, वो समाजवादी विचारधारा के प्रतिपादन या सामाजिक और आर्थिक व्यवस्था में परिवर्तन की बात कहने वाला प्रथम विचारक नहीं था और मार्क्स से पूर्व अनेक ब्रिटिश व फ्रेंच विचारक हुए जिनके द्वारा समाजवादी विचार व्यक्त किए जा चुके थे। तो मार्क्स से पहले कई ब्रिटिश और फ्रांस या फ्रेंच विचारक थे जिन्होंने समाजवादी विचारधारा के संबंध में अपने विचार व्यक्त किए थे। और इनमें से प्रमुख लोग कौन थे? फ्रांस में Noel Babeuf, Saint Simon, Charles Fourier और लुई ब्लांक। और इसी प्रकार इंग्लैंड में कौन थे? John de Dismedi, doctor Hall, William Thomson और रॉबर्ट ओवन। तो ये वे विचारक हैं ब्रिटेन और फ्रांस के जिन्होंने समाजवादी विचारधारा के बारे में कार्ल मार्क्स से भी पहले अपने विचार व्यक्त किए थे। तो इसलिए हम अब कार्ल मार्क्स के बारे में ऐसा नहीं कह सकते कि वे समाजवादी विचारधारा के प्रतिपादन या सामाजिक और आर्थिक व्यवस्था में परिवर्तन की बात कहने वाले प्रथम विचारक थे, क्योंकि उनसे पहले भी इन विषयों पर कुछ विचारकों में विचारकों ने, जिनमें ब्रिटेन और फ्रांस के विचारक प्रमुख थे, अपने विचार व्यक्त कर दिए थे। ठीक है, तो ये विचारक पूंजीवादी व्यवस्था में विद्यमान धन की विषमता, स्वतंत्र प्रतियोगिता और आर्थिक क्षेत्र में राज्य की अहस्तक्षेप नीति के कटु आलोचक थे। ठीक है, जो ये विचारक थे जिन्होंने समाजवादी विचार व्यक्त किए थे, ये विचारक जो हैं ये धन की विषम, जो पूंजीवादी व्यवस्था थी उसमें जो धन की विषमता, स्वतंत्र प्रतियोगिता और आर्थिक क्षेत्र में राज्य की हस्तक्षेप नीति थी, उसके कटु आलोचक थे। ये विचारक आर्थिक विषमता के स्थान पर समाज में धन के न्यायोचित वितरण पर बल देते थे। जो पूंजीवादी व्यवस्था में आर्थिक विषमता थी उसके स्थान पर समाज में किस बात पर बल देते थे कि समाज में धन का न्यायोचित, न्यायपूर्ण वितरण होना चाहिए। किंतु उन्होंने यह नहीं बताया था कि यह विषमता किन कारणों से उत्पन्न होती है और उसका उत्पादन की विधियों के साथ क्या संबंध है। इन विचारकों ने जो अभी ऊपर हमने चर्चा की है, ब्रिटेन और फ्रांस के जो विचारक हैं, इन लोगों ने जो पूंजीवादी व्यवस्था में जो धन की विषमता थी और धन का जो न्यायोचित वितरण नहीं था, आर्थिक विषमता थी वहां पर, उन्होंने इन विषमता के कारणों पर कोई चर्चा नहीं की कि विषमता किन कारणों से उत्पन्न होती है और इस विषमता का, आर्थिक विषमता का उत्पादन की विधियों के साथ क्या संबंध है। उन्होंने समाज की प्रगति और विकास के नियमों को समझने का प्रयत्न नहीं किया। ठीक है, इन लोगों ने क्या किया, समाजवादी विचार तो व्यक्त किए, लेकिन समाज की प्रगति और विकास के नियमों को समझने का प्रयत्न नहीं किया था। इन लेखकों द्वारा न तो परिवर्तित घटना चक्र की कोई व्याख्या, व्याख्या प्रस्तुत की गई और न ही विद्यमान अवस्था को सुधारने के लिए क्रियात्मक व्यवहारिक दर्शन प्रदान किया गया। ठीक है, तो जो कार्ल मार्क्स से पहले के समाजवादी विचारक हैं तो उनके बारे में ये बात कही गई है कि उन्होंने समाजवादी विचार तो व्यक्त किए, लेकिन उन्होंने जो आर्थिक विषमता की बात कही पूंजीवादी व्यवस्था में, उसके कारणों को समझने का प्रयत्न नहीं किया और जो घटना चक्र है उसकी कोई व्याख्या उन्होंने नहीं की और जो आर्थिक विषमता वाली अवस्था थी उसको सुधारने के लिए कोई इन्होंने क्रियात्मक व्यवहारिक दर्शन प्रदान नहीं किया। इस संबंध में यहाँ पर हम वेपर के कथन का उल्लेख करना चाहेंगे जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। वेपर इनके बारे में कहते हैं कि उन्होंने, अर्थात जो कार्ल मार्क्स से पहले के समाजवादी विचारक हैं वे, उन्होंने सुंदर गुलाब के फूलों की कल्पना तो की, परंतु गुलाब के पौधों के लिए कोई धरती तैयार नहीं की। अर्थात उन्होंने गुलाब के फूलों की कल्पना तो कर ली, लेकिन ये गुलाब के फूल किस प्रकार तैयार होंगे इस बात की उन्होंने कोई कोई बात नहीं बताई कि इनके लिए धरती कैसे तैयार की जाएगी जहां सर, जहां से सुंदर गुलाबों को हम प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए मार्क्स से पूर्व के जो समाजवादी विचारक हैं उनको क्या कहा जाता है? स्वप्नलोकीय समाजवादी विचारक, यूटोपियन सोशलिस्ट। ठीक है, तो ये बात आई समा, समाजवादी विचारक जो जिन्होंने कार्ल मार्क्स से पहले समाजवाद के संबंध में अपने विचार व्यक्त किए थे। मार्क्स लिखता है कि अभी तक सभी दार्शनिक जगत का विश्लेषण करने में लगे रहे हैं, परंतु दार्शनिकों का मुख्य कार्य जगत का विश्लेषण करना नहीं, अपितु उसे क्या है, बदलना है। मार्क्स कहते हैं कि अभी तक जो दार्शनिक थे वे केवल जगत का विश्लेषण विवेचना करने में लगे रहे हैं, परंतु दार्शनिकों का जो कार्य है वह जगत का विश्लेषण करना नहीं है, अपितु उसे क्या है, बदलना है। अतः मार्क्स द्वारा प्रतिपादित समाजवाद एक काल्पनिक विचारधारा मात्र न होकर काल्पनिक विचारधारा मात्र न होकर विधिवत रूप से प्रतिपादित एक व्यवहारिक दर्शन है। आप ध्यान दीजिए यहाँ पर जो कार्ल मार्क्स का समाजवाद है वह काल्पनिक विचारधारा नहीं है, जैसा कि कार्ल मार्क्स से पहले के समाजवादी विचारक थे उनको क्या कहा गया था, काल्पनिक या स्वप्नलोकीय समाजवादी। लेकिन कार्ल मार्क्स की जो विचारधारा है, समाजवादी विचारधारा, वह काल्पनिक विचारधारा नहीं है, अपितु उसका प्रतिपादन विधिवत रूप से एक व्यवहारिक दर्शन के रूप में किया गया है। इस दृष्टि से मार्क्स को वैज्ञानिक समाजवादी कहा जा सकता है। तो ये बात आती है कि कार्ल मार्क्स को वैज्ञानिक समाजवादी क्यों कहा जाता है, ठीक है, कि जो क्योंकि उन्होंने समाजवाद का प्रतिपादन विधिवत रूप से एक व्यवहारिक दर्शन के रूप में किया, उसको वैज्ञानिक आधार प्रदान किया, इसलिए कार्ल मार्क्स को वैज्ञानिक समाजवादी विचारक कहा जाता है। मार्क्स का समाजवाद इतिहास के गूढ़ अध्ययन पर आधारित है। जो समाजवादी विचार उन्होंने व्यक्त किए वे कल्पना पर आधारित नहीं है, अपितु इतिहास के गहन अध्ययन पर आधारित हैं। मार्क्स उन इतिहासकारों से सहमत नहीं है जिन्होंने इतिहास को कुछ महान व्यक्तियों के कार्यों का परिणाम मात्र माना है। कुछ विचारक या इतिहासकार जो कहते हैं कि इतिहास केवल कुछ महान व्यक्तियों के कार्यों का परिणाम है, इनसे सहमत नहीं है। इतिहास के विकास को समझने के लिए उसके द्वारा द्वंद्वात्मक पद्धति को अपनाया गया। और द्वंद्वात्मक पद्धति कहां से ग्रहण की थी उन्होंने? हीगल से। तो इतिहास का जो विकास होता आया है, जो हुआ है, उसको समझने के लिए कार्ल मार्क्स ने हीगल की द्वंद्वात्मक पद्धति का सहारा लिया। द्वंद्वात्मक पद्धति क्या है हम आगे देखेंगे। और उसका विश्वास है कि आर्थिक शक्तियों के आधार पर इतिहास का अनवरत या लगातार विकास हुआ है। जो हीगल की द्वंद्वात्मक पद्धति उन्होंने अपने इतिहास के विकास को समझाने के लिए अपनाई, तो इस संबंध में उन्होंने कहा है कि जो इतिहास का जो विकास हुआ है वो किसके आधार पर हुआ है? आर्थिक शक्तियों के आधार पर। मार्क्स प्रथम व्यवहारिक दार्शनिक है जिसने इस बात पर अत्यधिक बल दिया है कि ऐतिहासिक घटनाओं पर आर्थिक परिस्थितियां अपना प्रभाव डालती हैं। तो ऐसा कहने वाला मार्क्स प्रथम विचारक था या व्यवहारिक दार्शनिक था जो कहता है कि इतिहास की घटनाओं पर आर्थिक शक्तियों का, आर्थिक परिस्थितियों का प्रभाव पड़ता है। मार्क्स ने आधुनिक समाज का बड़ी गूढ़ता और आलोचनात्मक दृष्टि से अध्ययन किया है। मार्क्स ने जो आधुनिक समाज है उसका बड़ी गूढ़ता के साथ और आलोचनात्मक दृष्टि से अध्ययन किया है। उसने पूंजीवाद के दोषों का वर्णन करने के साथ-साथ पूंजीवाद का अंत कर वर्ग विहीन समाज की स्थापना करने के लिए एक विधिवत प्रक्रिया का निरूपण भी किया है। उसने केवल पूंजीवाद के दोषों का ही वर्णन नहीं किया, इसके साथ साथ उसने पूंजीवाद का अंत कर किस प्रकार वर्ग विहीन समाज की स्थापना होगी, इसके लिए एक विधिवत प्रक्रिया का निरूपण भी किया है, प्रतिपादन भी किया है या उसकी व्याख्या भी की है। इस प्रकार समाजवाद को उसकी भावुक तथा काल्पनिक पृष्ठभूमि से निकालकर उसे वैज्ञानिक रूप कार्ल मार्क्स द्वारा प्रदान किया गया। तो ये एक वजह है कि कार्ल मार्क्स को वैज्ञानिक समाजवादी क्यों कहा जाता है। तो ये सारी बातें हमको अगर ये प्रश्न आता है तो ये बतानी है कि क्या कारण थे, जो कारण अभी हमने अध्ययन किया है इन बातों का, ये आपको अपनी परीक्षा के उत्तर पुस्तक उत्तर, उत्तर पुस्तिका में लिखने हैं। केवल इतना ही नहीं, वरन समाजवादी व्यवस्था की स्थापना के उद्देश्य से, समाजवादी व्यवस्था की स्थापना के उद्देश्य से उनके द्वारा विश्व के मजदूरों एक हो जाओ। तो ये बात कई बार आती है कि कथन किसका है कि विश्व के मजदूरों एक हो जाओ, कार्ल मार्क्स ने कहा है। और इन शब्दों में श्रमिक वर्ग का क्रांति के लिए आह्वान किया गया है। जो समाजवादी व्यवस्था का अंत है वह श्रमिक वर्ग की क्रांति के द्वारा होगा और इस क्रांति के लिए वह विश्व के श्रमिकों का आह्वान करता है और कहता है कि विश्व के मजदूरों एक हो जाओ। उसके द्वारा श्रमिक वर्ग को संगठित करने का भी प्रत्येक संभव प्रयत्न किया गया और इस दृष्टि से अठारह ईस्वी में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय की स्थापना का कदम उन्होंने उठाया था। तो कई बार प्रश्न आता है कि प्रथम अंतर्राष्ट्रीय क्या है और इसकी स्थापना कब हुई थी, इन बातों का हम आगे अध्ययन करेंगे। लेकिन ये अठारह में जो प्रथम अंतर्राष्ट्रीय की स्थापना की गई, यह विश्व के मजदूरों को एकत्रित करने के लिए एकजुट होने के उद्देश्य से की गई थी। इस प्रकार कार्ल मार्क्स ने विद्यमान व्यवस्था की व्याख्या करने के अतिरिक्त विश्व की आर्थिक और राजनीतिक स्थिति को परिवर्तित करने का एक व्यवहारिक मार्ग भी बताया। कार्ल मार्क्स ने जो विद्यमान अवस्था थी या व्यवस्था थी उसकी व्याख्या की और इसके साथ ही विश्व की आर्थिक और राजनीतिक स्थिति को परिवर्तित करने का एक व्यवहारिक मार्ग भी उन्होंने हमें बताया। प्रोफेसर सी ई एम जोड़ कहते हैं, मार्क्स प्रथम समाजवादी लेखक है जिसके कार्य को वैज्ञानिक कहा जा सकता है। मार्क्स प्रथम समाजवादी लेखक है जिसके कार्य को वैज्ञानिक कहा जा सकता है। उसने अपने वांछित समाज का चित्रण ही नहीं किया है, वरन उन परिस्थितियों का भी विस्तृत वर्णन किया है जिसके माध्यम से इस लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है। तो प्रोफेसर सी ई एम जोड़ का एक कथन बहुत महत्वपूर्ण है कार्ल मार्क्स के बारे में, जो इस बात के लिए महत्वपूर्ण है कि उन्हें प्रथम समाजवादी विचारक क्यों कहा जाता है कि मार्क्स प्रथम समाजवादी लेखक है जिसके कार्य को वैज्ञानिक कहा जा सकता है। उसने अपने वांछित समाज का चित्रण ही नहीं किया, वरन उन परिस्थितियों का भी विस्तृत वर्णन किया है जिसके माध्यम से इस लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है। लेन लंकास्टर के कथन का भी यहाँ हम उल्लेख कर देते हैं कि कार्ल मार्क्स को मार्क्सवाद के वैज्ञानिक समाज होने के दो प्रमुख आधार हैं। जो मार्क्सवाद है वह क्या है? वैज्ञानिक समाजवाद है। तो इसके दो आधार हैं। प्रथम क्या है कि यह वास्तविकता पर आधारित है, न कि कल्पना पर। इस बात का हम पहले ही उल्लेख कर चुके हैं। दूसरा क्या है, यह पुरानी व्यवस्था को ही वैज्ञानिक तरीके से नहीं समझता, अपितु वरन नवीन व्यवस्था स्थापित करने के लिए भी वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाता है, ऐसा लेन लंकास्टर ने कहा है। और ऐसे ही प्रसिद्ध इतिहासकार हुए हैं ए जे पी टेलर, कहते हैं कि मार्क्सवाद में सामाजिक परिवर्तन करने वाली शक्तियों की जो व्याख्या है वह उसे वैज्ञानिकता प्रदान करती है। कार्ल मार्क्स ने जो सामाजिक परिवर्तन लाने वाली शक्तियों की व्याख्या की है, उसी के आधार पर मार्क्सवाद को वैज्ञानिकता प्राप्त हुई है। इसके अलावा इन परिवर्तनों को संभव बनाने वाली शक्तियों की व्याख्या मानव मनोविज्ञान पर आधारित है। जो परिवर्तनों की बात करता है कार्ल मार्क्स, जो परिवर्तन लाने वाली शक्तियां हैं, उन शक्तियों की व्याख्या भी मानव मनोविज्ञान ह्यूमन साइकोलॉजी पर आधारित है। कार्ल मार्क्स को वैज्ञानिक समाजवाद तथा साम्यवाद के प्रणेता का नाम देते हुए लास्की ने लिखा है, तो ध्यान रखिएगा कि कार्ल मार्क्स को वैज्ञानिक समाजवाद तथा साम्यवाद का प्रणेता किसने कहा है? लास्की ने। और लास्की कहते हैं, किसी भी पहलू से हम उसे देखें, कार्ल मार्क्स का चिंतन सामाजिक दर्शन के इतिहास में स्वयं एक युग है। किसी भी पहलू से हम उसे देखें, कार्ल मार्क्स का चिंतन सामाजिक दर्शन के इतिहास में स्वयं एक युग है। उसके विषय में एक महत्वपूर्ण बात यह है कि उसने साम्यवाद को अस्त व्यस्त रूप में पाया तथा उसने एक आंदोलन बना दिया। जो लास्की कहते हैं कि कार्ल मार्क्स ने साम्यवाद को अस्त व्यस्त रूप में प्राप्त किया था, परंतु उसने साम्यवाद को एक आंदोलन का रूप दे दिया। उसके द्वारा साम्यवाद को एक दर्शन तथा गति प्राप्त हुई। तो यह तो बात हुई कि कार्ल मार्क्स को वैज्ञानिक समाजवाद का प्रणेता या प्रथम विचारक क्यों कहा जाता है। तो ये सारी बातें उससे संबंधित हैं जिनका आपको गहराई से अध्ययन करना है।
अब हम कार्ल मार्क्स के जीवन परिचय को जान लेते हैं और उसके जीवन से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाओं, महत्वपूर्ण तथ्यों की हम जानकारी ले लेते हैं, क्योंकि उसके जीवन से संबंधित कई प्रकार के प्रश्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं, तो हमें इन तथ्यों की जानकारी होना बहुत आवश्यक है यदि हम कार्ल मार्क्स को गहराई से समझना चाहते हैं। कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी, आप याद रखिएगा, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? जर्मनी के ट्रिब्ज नामक स्थान में एक यहूदी मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ था। तो कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ? जर्मनी के ट्रिब्ज नामक स्थान में एक यहूदी मध्यम वर्गीय परिवार में। लेकिन जब कार्ल मार्क्स छह वर्ष का था तो उसके माता-पिता ने यहूदी धर्म छोड़कर ईसाई धर्म, और ईसाई धर्म के अंतर्गत कौन सा? प्रोटेस्टेंट धर्म अपना लिया। कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट दो धर्म हैं, तो प्रोटेस्टेंट धर्म अपना लिया और स्वाभाविक रूप से उनके बच्चे भी उसी धर्म के अनुयायी हो गए। साधारण सी बात है। मार्क्स की प्रारंभिक शिक्षा उसके भावी ससुर तथा एक उदार विचारक वेस्टफेलन के घर पर हुई, घर पर तथा एक विद्यालय में हुई। जो भावी ससुर उनके ससुर होने वाले थे, उनका नाम है वेस्टफेलन, तो उनके घर पर प्रारंभिक शिक्षा कार्ल मार्क्स की हुई। मार्क्स बहुत तीव्र बुद्धि का व्यक्ति था और पीड़ित वर्ग के प्रति उसमें बहुत सहानुभूति थी। सत्रह वर्ष की आयु में वह बॉन विश्वविद्यालय, जर्मनी का विश्वविद्यालय बॉन विश्वविद्यालय में कानून की शिक्षा प्राप्त करने के लिए गया सत्रह वर्ष की अवस्था में। किंतु एक वर्ष बाद ही उसने कानून के शुष्क विषय को, कानून के शुष्क और नीरस विषय को छोड़कर दर्शन और इतिहास विषय का अध्ययन प्रारंभ कर दिया। बर्लिन और जेना विश्वविद्यालय में उसने इन विषयों का अध्ययन किया, अर्थात दर्शन और इतिहास का अध्ययन किया। और इसी समय कार्ल मार्क्स हीगल के द्वंद्वात्मक दर्शन, डायलेक्टिकल फिलॉसफी के संपर्क में आया, जिसने उसे बहुत अधिक प्रभावित किया बर्लिन और जेना विश्वविद्यालय में अध्ययन के दौरान। 1848 में मार्क्स ने जेना विश्वविद्यालय से डेमोक्रिटस और एपिक्यूरस के प्राकृतिक दर्शन में भेद, the differences between the natural philosophy of Democritus and Epicurus, इस विषय पर निबंध लिखकर डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त की। ठीक है, तो जेना विश्वविद्यालय से उन्होंने डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त की थी 1848 में, और जो विषय था वह था डेमोक्रिटस और एपिक्यूरस के प्राकृतिक दर्शन में भेद। मार्क्स की इच्छा विश्वविद्यालय में प्राध्यापक पद प्राप्त करने की थी, अर्थात वहां पर प्रोफेसर पद प्राप्त करना चाहते थे, किंतु विश्वविद्यालय में उसके प्रति सहानुभूति रखने वाले व्यक्तियों फ्यूरबैक और बुनो ब्यूर बुनो बुनो ब्यूर को उनके शासन विरोधी नीतियों के कारण अध्यापन कार्य से निष्कासित कर दिया गया और प्राध्यापक पद प्राप्त करने के उसके अवसर समाप्त हो गए। विश्वविद्यालय में उनके दो दोस्त कह सकते हैं जो उनके प्रति सहानुभूति रखते थे, फ्यूरबैक और बुनो ब्यूर। तो इन लोगों की शासन विरोधी नीतियों के कारण इनको अध्यापन कार्य से निष्कासित कर दिया गया और इसी वजह से कार्ल मार्क्स के जो प्राध्यापक पद या प्रोफेसर पद प्राप्त करने के जो अवसर थे वे समाप्त हो गए। अक्टूबर 1842 में मार्क्स एक उदार और प्रजातांत्रिक विचारधारा वाले समाचार पत्र रिनचे जितुंग रिनचे जितुंग का संपादक बन गया, याद रखिएगा आप। और शीघ्र ही उसने एक प्रभावशाली राजनीतिक पत्रकार के रूप में ख्याति प्राप्त कर ली। तो 1842 में मार्क्स एक उदार और प्रजातांत्रिक विचारधारा वाले समाचार पत्र रिनचे जितुंग का संपादक बना और एक प्रभावशाली राजनीतिक पत्रकार के रूप में उनको प्रसिद्धि प्राप्त हुई। परंतु अपने क्रांतिकारी विचारों के कारण प्रशिया के अधिकारियों को उसने अपना विरोधी बना लिया। प्रशिया जो है प्राचीन जर्मन गणराज्य, प्राचीन जर्मन राज्य था उत्तरी यूरोप का, उसके लिए या हम कह सकते हैं प्राचीन जर्मनी के लिए प्रशिया शब्द यूज किया जाता है। प्रशिया के अधिकारियों को उसने अपना विरोधी बना लिया और उसे अपने पत्र का संपादन बंद करना पड़ा। बेकारी की इस हालत में उसने इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी, अमेरिका आदि देशों के इतिहास तथा कल्पनावादी समाजवादी साहित्य, विशेष रूप से सेंट साइमन और चार्ल्स फोरियर की रचनाओं का गहराई के साथ अध्ययन करने में व्यतीत किया। जो उनको अपने समाचार पत्र के संपादन कार्य से निकाल दिया गया था, बंद करना पड़ गया था उनको, तो वे बेकार हो गए थे। तो बेकारी के इस काल में जो समय था उनका, उन्होंने इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी और अमेरिका आदि देशों के इतिहास का अध्ययन करने और कल्पनावादी समाजवादी साहित्य, कल्पनावादी समाजवादी साहित्य, और इसमें प्रमुख कौन से विचारक थे? सेंट साइमन और चार्ल्स फोरियर की रचनाओं का उन्होंने गहराई के साथ अध्ययन किया। प्रारंभ से ही मार्क्स और वेस्टफेलन, अभी हमने चर्चा की थी, वेस्टफेलन जो भावी ससुर थे उनके, की पुत्री जैनी एक दूसरे के प्रति आकर्षित थे और 1843 ईस्वी में 25 वर्षीय आयु में मार्क्स ने वेस्टफेलन की पुत्री जैनी से विवाह कर लिया और दोनों कहाँ चले गए? पेरिस चले गए। पेरिस में मार्क्स फ्रैंको जर्मन शब्दकोश का संपादक बन गया, किंतु अपने शासन और तत्कालीन व्यवस्था विरोधी विचारों के कारण पत्र को प्रकाशन के थोड़े समय बाद ही बंद करना पड़ गया। पेरिस में मार्क्स जो है प्रौधा और बाकुनिन जैसे अराजकतावादियों के संपर्क में आया। तो प्रौधा और बाकुनिन जो थे अराजकतावादी विचारक हैं, इनके संपर्क में आया और इनके विचारों ने कार्ल मार्क्स पर बहुत प्रभाव डाला। 1845 में मार्क्स जीवन की विविध विपत्तियाँ सहन करता हुआ इंग्लैंड पहुँचा और जीवन के अंतिम क्षण तक वहीं रहा। यहाँ मार्क्स का परिचय एक उद्योगपति एंजिल्स से हुआ। नाम याद रखिएगा, एंजिल्स से हुआ। यह परिचय मित्रता में परिणत हुआ और कार्ल मार्क्स तथा एंजिल्स की मित्रता 19वीं सदी की सर्वाधिक प्रसिद्ध साहित्यिक मित्रता के रूप में जानी जाती है। कार्ल मार्क्स और एंजल का नाम आप लोग साथ साथ सुनेंगे। इन दोनों की मित्रता को 19वीं सदी की सर्वाधिक प्रसिद्ध साहित्यिक मित्रता कहा गया है। एंजल्स ने आर्थिक सहायता के अतिरिक्त समाजवादी विचारधारा के प्रतिपादन में कार्ल मार्क्स का बहुत अधिक सहयोग किया था। जो मित्र थे एंजल्स कार्ल मार्क्स के, उन्होंने न केवल उनकी आर्थिक सहायता की, अपितु समाजवादी विचारधारा के प्रतिपादन में भी कार्ल मार्क्स का बहुत बड़ा सहयोग किया। 1848 में कार्ल मार्क्स और एंजल्स ने साम्यवादी घोषणा पत्र, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, आप लोगों ने नाम सुना होगा, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो की रचना की। ये पुस्तक है इनकी, कार्ल मार्क्स और एंजल्स की, जिसे साम्यवादियों का धर्म ग्रंथ कहा जा सकता है। जो साम्यवादी विचारक हैं उनका धर्म ग्रंथ कहा जाता है कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो को, जिसकी रचना 1848 में कार्ल मार्क्स और एंजल्स ने मिलकर की थी। और साम्यवादी घोषणा पत्र यानी कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो की रचना से ही वैज्ञानिक समाजवाद का युग प्रारंभ होता है। मार्क्स के द्वारा न केवल साम्यवादी विचारधारा का प्रतिपादन वरन श्रमिक वर्ग को संगठित करने का कार्य भी किया गया। उन्होंने न केवल साम्यवादी विचारधारा का प्रतिपादन किया, अपितु पूंजीवाद को समाप्त कर साम्यवाद की स्थापना के उद्देश्य से श्रमिक वर्ग को संगठित करने का भी कार्य किया। 1845 में उसने इंग्लैंड में जर्मनी के रहने वालों की वर्कर्स एजुकेशन यूनियन स्थापित की। 1845 में इंग्लैंड में जो जर्मनी के लोग थे उन लोगों की एक यूनियन स्थापित की जिसका नाम था वर्कर्स एजुकेशन यूनियन। इंग्लैंड से वापस आकर उसने ब्रुसेल्स में श्रमिकों का एक समुदाय प्रारंभ किया जिसका वह स्वयं भी एक सदस्य था। अठारह में उसने इंग्लैंड में उग्र श्रमिकों की प्रथम कांग्रेस की स्थापना की। अठारह में इंग्लैंड में उग्र श्रमिकों की प्रथम कांग्रेस की स्थापना की और उसका नाम कम्युनिस्ट लीग रखा। अठारह में मार्क्स ने लंदन में अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक वर्ग समुदाय इंटरनेशनल वर्किंग मेंस एसोसिएशन का गठन किया, जो विश्व में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय के नाम से विख्यात है। तो प्रथम अंतर्राष्ट्रीय की स्थापना कब हुई थी? अठारह में। कहां पर हुई? लंदन में। और इसका क्या नाम था वास्तविक? अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक वर्ग समुदाय। लंदन में रहते हुए मार्क्स अपने जीवन के अंतिम समय तक किसी न किसी रूप में पूंजीवाद का अंत करने के प्रयत्नों में लगा रहा। अठारह में कार्ल मार्क्स का देहावसान हो गया। उसकी मृत्यु पर उनके मित्र एंजल्स द्वारा पढ़े गए शव संदेश की कुछ पंक्तियां इस प्रकार थी। जीवन में उसका उद्देश्य प्रत्येक संभव तरीके से पूंजीवादी समाज के अंत का प्रयत्न करना था। जीवन में उसका उद्देश्य पृथक सम, प्रत्येक संभव तरीके से पूंजीवादी समाज के अंत का प्रयत्न करना था। संघर्ष उसके जीवन का मुख्य तत्व था और उसने ऐसे अदम्य उत्साह, साहस और सफलता से संघर्ष किया जिसकी बराबरी कोई नहीं कर सकता। परिणामतः वह अपने समय का सबसे अधिक घृणा और श्रद्धा का पात्र व्यक्ति था। उसका नाम और कार्य युग युग तक जीवित रहेगा। तो ये एंजल्स ने कहे थे शब्द उनकी मृत्यु पर शव संदेश के रूप में। अब देखते हैं हम कार्ल मार्क्स की रचनाएँ और उनके दर्शन का क्या स्रोत है। तो रचनाएँ हम उनका नाम यहाँ देख लेते हैं। पहली है हीगल की अधिकार संबंधी धारणा की आलोचना की एक प्रस्तावना। हीगल की अधिकार संबंधी धारणा की आलोचना की एक प्रस्तावना, an introduction to the criticism of the Hegel's philosophy of right. दूसरा है पवित्र परिवार, द होली फैमिली 1844। फिर है दरिद्रता का दर्शन, पॉवर्टी ऑफ फिलोसफी 1847। साम्यवादी घोषणा पत्र द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो 1848। आपको ये सन जरूर याद रखने हैं और क्रम भी याद रखना है कि पहले कौन सी पुस्तक आई और बाद में कौन सी पुस्तक आई। फिर राजनीतिक अर्थव्यवस्था की विवेचना, क्रिटिक ऑफ Political इकोनॉमी अठारह सौ उनसठ। मूल्य कीमत और लाभ, वैल्यू प्राइस एंड प्रॉफिट अठारह सौ पैंसठ। पूंजी प्रथम खंड दास कैपिटल अठारह सौ सतहत्तर। जो प्रथम खंड था वह कार्ल मार्क्स के मृत्यु से पहले लिखा गया था और दो पूंजी या दास कैपिटल के अन्य जो खंड हैं वे एंजल्स ने कार्ल मार्क्स की मृत्यु के बाद पूर्ण किए। फिर है फ्रांस में वर्ग संघर्ष, क्लास स्ट्रगल इन फ्रांस अठारह सौ सत्तर इकहत्तर और गोथा प्रोग्राम और क्रांति तथा प्रतिक्रांति, Gotha programme revolution and counter revolution. ये उनकी रचनाएँ जो महत्वपूर्ण हैं, आपको इनके नाम याद रखने हैं। अब देखते हैं कि इनमें से सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक कौन सी थी उनकी। उनकी है द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो 1848 यानी साम्यवादी घोषणा पत्र और दास कैपिटल से हिंदी में पूंजी भी कहते हैं। इनकी सर्वाधिक महत्वपूर्ण रचनाएँ कही जा सकती हैं। अब दर्शन के स्रोत की बात करते हैं कि कार्ल मार्क्स का जो दर्शन है उसका स्रोत क्या है। तो पहला है हीगल का दर्शन और विशेष रूप से हीगल की द्वंद्वात्मक या द्वंद्ववादी पद्धति। दूसरा है ब्रिटिश समाजवादियों तथा अर्थशास्त्रियों की विचारधारा का प्रभाव। ब्रिटिश समाजवादी तथा अर्थशास्त्री जो थे उनकी विचारधारा का प्रभाव। तीसरा है फ्रेंच समाजवादियों विशेषतया सेंट साइमन, चार्ल्स फोरियर और कैबेट की विचारधारा का प्रभाव। तो कार्ल मार्क्स के दर्शन के स्रोत के रूप में हम इन तीन बातों का उल्लेख कर सकते हैं। फिर है कार्ल मार्क्स के प्रमुख सिद्धांत जिनका हमको आगामी व्याख्यानों के अंतर्गत एक एक करके अध्ययन करना है। उनकी एक हमें संक्षिप्त झांकी यहाँ ले लेते हैं। जो प्रथम, जो प्रमुख सिद्धांत है कार्ल मार्क्स के इस प्रकार हैं: द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का सिद्धांत, इतिहास की आर्थिक व्याख्या या आर्थिक नियतिवाद, वर्ग संघर्ष, अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत, पूंजीवादी व्याख्या का विश्लेषण, पूंजीवादी व्यवस्था का विश्लेषण और उसके भविष्य के संबंध में धारणा।
राज्य और शासन संबंधी धारणा, प्रजातंत्र, धर्म और राष्ट्र के संबंध में धारणा और मार्क्स की पद्धति और कार्यक्रम। तो इनके बारे में हम आगामी जो इस अध्याय से संबंधित व्याख्यान है उनमें चर्चा करेंगे और यह व्याख्यान यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद। और ये जो आज का व्याख्यान है इसकी आप पीडीएफ फाइल को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने जो एक लिंक दिया है वहां पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं।